AI पर सबसे ज़्यादा खर्च कर रहे हैं खाडी देश Artificial Intelligence को लेकर दुनिया भर में चर्चाओं का दौर चारी है कुछ इसका खुल कर समर्थन कर रहे हैं तो कुछ इसे सीरे से ही ना कर रहे हैं इस बीच खाडी देश ऐसे हैं जो लगातार AI को बढ़ावाद देने में जुटे हैं तो हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सब आई होब के आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड AI पर सबसे ज़्यादा खर्च कर रहे हैं खाडी देश आगे है डेटा कॉर्परेशन की ताजा रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई है इसके मुताबिक UAE सौधी और कतर जैसे खाडी देश जिनका मुख काम तेल उत्पादन है वो अपने देशों में ASI पर यूरोपियन देशों में ज़्यादा खर्च कर रहे हैं Middle East में इस साल AI पर तकरीबन 3 अरब डॉलर खर्च करेंगे जो अगले 3 साल यानि 2026 तक बढ़कर 6.4 अरब डॉलर हो जाएगा सबसे अहम सवाल है कि खाडी देश आखिर AI पर इतना खर्च क्यों कर रहे हैं UAE में दुनिया का पहला AI मंत्री सन्युक्त अरब अमीरात यानि UAE उन देशों में पहले नंबर पर है जो राष्टिय तोर पर AI तक्निक को अपना चुके हैं यह दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने AI मंत्री तक की नियूतिक की है उसके बाद तो मिस्त्र, जार्डन, मुरको, कतर और सौधी अरब जैसे कई देश UAE के नक्से कदम पर चलने लगे और अधिकांस ने इस रन्निती को पिछले तीन साल में अपना आया है सौधी में नया सहर बसाएगा AI सौधी अरब तो अपना नया है और अप मात्वकांची सहर नियूम बसाने के लिए AI की भरपूर सायोग लेने की योजना बना रहा है हलाकि AI को लेकर खाडी देश भी अलग-अलग सोचते हैं फिलाल यहां भी चैट बाट्स की तरह ही Artificial Intelligence का इस्तमाल हो रहा है हालाकि भविसे में इसके बढ़ने के उम्मीद है तो हेलो फ्रेंड जानकारी कैसे लगा आपको वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करें थैंक यू वीडियो को पूरी तरह सुनने के लिए